तो ये कहाँ मिलेगा, हम अपने कीबोर्ड से बी बटन प्रेस करेंगे उसके बाद एम बटन प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देखोगे ये मूव टूल है। उसके बाद में यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है मूव इनफाइनाइट डेप्थ टूल। इसका जो शॉर्टकट है वो डी है। अगर आप डी प्रेस करते हो कीबोर्ड से तो ये ब्रश आपका एक्टिवेट हो जाएगा। आप यहाँ पर क्लिक भी कर सकते हो। तो आप देखोगे यहाँ पर ये ब्रश आपका लोड हो गया है। अब हम इसको थोड़ा सा मूव करते हैं। देखिए यहाँ पर क्लिक किया और इस पोर्शन को हमने अंदर की तरफ ऐसा मूव कर लिया। आ, ये देखिए, ये यहाँ पर जैसा भी मॉडल आपका मूव हुआ है, जैसी भी मेश चेंजेस हुई हैं, वो पूरी इंटायर जेड एक्सिस पे ये डेप्थ तक, पूरी गहराई तक, यहाँ तक उसने चेंज कर दिया है, राइट। यहाँ पर फिर से एक बार देख सकते हो। <clears throat> ये अगर हम इसको अपडेट करते हैं, यहाँ से ये मूव करके बाहर निकालते हैं इसकी मेसेज को, तो आप देखोगे जेड एक्सिस में ये पूरी डेप्थ तक बराबर से इसने बाहर निकाली है, कोई भी इसमें वेरिएशन नहीं आया है। अब चलते हैं, इसको हम कंपेयर कर लेते हैं सिंपल move brush से। तो हम बी बटन प्रेस करते हैं और एम बटन प्रेस करते हैं, तो ये सिंपल मूव टूल है, आप इसको क्लिक कर लेंगे। अब इसका यूज़ करते हैं। अब इसके थ्रू अगर हम इसको मूव करना चाहें, यहाँ पर आप देखिए तो ये हो गया, या फिर इस एरिया को हम बाहर निकालना चाहें ऐसा करके तो ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर इस एरिया में देखिए आपको फ़र्क समझ में आ गया। जो फ्रंट का केवल आ, हिस्सा था उसने मूव किया, लेकिन ओवरऑल डेप्थ में उसने कोई भी चेंजेस नहीं किए हैं। ठीक, हम इसको भी देख लेते हैं। ये देखिए जो फ्रंट का हिस्सा था उसको इसने मूव किया है, लेकिन पूरी तरह जो जेड में डेप्थ पूरी एक साथ मूव होनी चाहिए थी मेस, उसने मूव नहीं किया है इसको। ये सिलेंड्रिकल मॉडल है, इसमें हम चेंजेस चाहते हैं तो हम एस प्रेस करते हैं, इसको थोड़ा सा ब्रश के साइज़ को छोटा करते हैं और हम इसमें सिमेट्री यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पर ट्रांसफॉर्म में जाते हैं। आप सिमेट्री का वीडियो देख सकते हैं, इससे पहले हमने अपलोड किया हुआ है। एक्टिव सिमेट्री करते हैं और वाई एक्सिस में हमको सिमेट्री रेडियल वाली चाहिए, तो यहाँ पर हमने वाई एक्सिस को ऑन कर लिया और रेडियल सिमेट्री चाहिए ताकि हमें ये कई सारे स्ट्रोक मिल जाएं इसके। अब हम चाहते हैं कि यहाँ पर हम इस एरिया को हल्का सा बाहर निकाल दें, ऐसा कुछ। अब हम इसको टर्न करके देखते हैं। ये देखिए, ये केवल जो फ्रंट का हिस्सा था इसने उसको मूव करके बाहर निकाला हुआ है, राइट। फिर से हम अंडू कर लेते हैं और अभी हम फिर से इसको वैसा ही रखते हैं जैसा स्टार्टिंग में था, पर इस बारी जो ब्रश है वो हम यूज़ करेंगे B for brush, M for move tool and कौन सा ब्रश लेना है, मूव इनफाइनाइट डेप्थ। इसको क्लिक करते हैं। सेम हमारे पास में रेडियल स्ट्रोक ऑन है, तो हम जैसे इसको मूव करेंगे थोड़ा सा बाहर और हम इसको चेक करना चाहते हैं, तो आप जैसे इसको रोटेट करेंगे आप देखो कि पूरी डेप्थ में उसने बराबर से बिल्कुल सिमेट्रिकली परफेक्ट चीज़ बनाई है यहाँ पर।
ये थोड़ा सा देखिए यहाँ पर इसकी जो अगर हम ऊपर से चेंजेस करेंगे तो यहाँ पर वेरिएशन आ रहा है, यहाँ पर कुछ शेप में चेंजेस आ रहे हैं। पर अगर हम ऊपर इसके टॉप पर जाते हैं और यहाँ पर सेम ब्रश यूज़ करते हैं इनफाइनाइट, तो यहाँ पर क्या होने वाला है आप देखिएगा। ये सिमेट्री चल रही है, चलने दो। यहाँ पर भी हम रेडियल सिमेट्री को यूज़ कर सकते हैं। ट्रांसफॉर्म में जाके ये वाई एक्सिस पे और रेडियल सिमेट्री लगा देते हैं ताकि ये सर्कुलर स्ट्रोक हमें मिल जाए। देखिए यहाँ से अगर हम इसको अंदर की तरफ लाते हैं थोड़ा सा, अब देखते हैं क्योंकि हमने इनफाइनाइट ब्रश के थ्रू मूव किया है मेस को, देखिए बिल्कुल नीचे तक उसने पूरी मेस को एक साथ मूव कराया है। तो कितना बेनिफिशियल टूल है और कितना अच्छा टूल है यहाँ पर। अगर हम अंडू करते हैं और फिर से चलते हैं यहाँ पर नॉर्मल ब्रश जो हमारा था, यहाँ से देखिए नॉर्मल ब्रश हमने लिया और इसके थ्रू हम अगर ऐसा करते हैं तो आप देखोगे कि यहाँ पर केवल टॉप के हिस्से में ही चेंजेस हुए। अब हम अगर ऑल्ट के साथ इसको यूज़ करते हैं तो ये अपोजिट करेगा, तो आप ऑल्ट के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए ये ओवरऑल चेंज कर रहा है पूरे मॉडल में, राइट। अब अगर आप शिफ्ट के साथ इसको चलाते हैं तो ये स्मूथ करेगा। शिफ्ट के साथ क्या होता है, कोई भी ब्रश स्मूथ ब्रश में कन्वर्ट हो जाता है। आप देखिए यहाँ पर तो ये शिफ्ट के साथ स्मूथ करेगा, पर जो भी हो रहा है ओवरऑल ब्रश में हो रहा है, आप देख सकते हैं। ये मॉडल हमारे पास में है, ये एक स्विम सूट है। आ, इस मॉडल में अगर हम इनफाइनाइट move brush यूज़ करते हैं तो क्या बेनिफिट मिलेगा हम देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे हम साइड में आते हैं और हमको लगता है कि ये वाली मेज़ का हिस्सा थोड़ा सा अंदर या बाहर होना चाहिए, तो हम नॉर्मल बी और एम प्रेस करेंगे। मूव टूल हमारे पास में आ गया है। इस मूव टूल को हम आ, इसको थोड़ा सा ऊपर लेके आना चाहते हैं, तो हम देखते हैं ये साइड में, अब देखो यहाँ पर केवल इस साइड का हिस्सा बाहर की तरफ निकला हुआ है, राइट। फिर हम इसको अंडू करते हैं, फिर से साइड में करते हैं। इस बार ब्रश मूव और इनफाइनाइट ब्रश यूज़ करते हैं। ये ब्रश जब हम चलाएंगे और इस हिस्से को थोड़ा सा बाहर लेके आएंगे, आप देखोगे ये पूरा ओवरऑल जो शेप है यहाँ डेप्थ पूरी इसने बाहर करी हुई है। सेम इसी के अकॉर्डिंग हम आगे चलते हैं थोड़ा सा। इसकी चेस्ट का हिस्सा जो है ये थोड़ा सा चेस्ट इसको बाहर लाना चाहते हैं, पर नॉर्मल ब्रश यूज़ करेंगे। यहाँ से हम जाते हैं मूव टूल में और साइड से एक नॉर्मल ब्रश यूज़ करते हैं इसको। तो आप देखोगे कि ये साइड वाला हिस्सा तो ऊपर आ गया है, पर ये लेफ्ट वाला हिस्सा अभी एज इट इज़ ही है। तो ये प्रॉब्लम आती है। तो अगर आपको लगता है कि आप जिस पे काम कर रहे हो उस मेज़ के पीछे भी एक मेज़ है और उसको भी साथ में मूव कराना है, तो आप यहाँ पे इनफाइनाइट ब्रश को यूज़ करेंगे और फिर इसको बाहर करेंगे इस तरह से। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, कमेंट करना, जिस भी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए वो आ, कमेंट में आप लोग लिखना। और आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.